Welcome to BuildTech, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम 35 feet by 43 feet house plan के बारे में डिस्कस करेंगे। इसका प्लॉट एरिया तिरपन फीट बाई इकसठ फीट है। यहाँ पे बैक साइड में और बेडरूम की साइड में हमने छः छः फीट का सेट बैक छोड़ा हुआ है। बाउंड्री वॉल को जो है ले करके छः फीट होगा, पाँच फीट तीन इंच अंदर अंदर। इधर फ्रंट साइड में बारह फीट और स्टेयर की साइड में भी बारह फीट हमने छोड़ रखा है। यहाँ पे ग्यारह फीट तीन इंच क्लियर मिलता है आपको। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। इसमें हम जो है 3D भी देखेंगे, इसका 3D design देखेंगे और रेट के बारे में भी डिस्कस करेंगे, ये हमें किस रेट में पड़ेगा ये घर बनवाने में। यहाँ पे देखिए स्टेयर केस का बाहर प्रोजेक्शन ज़्यादा निकला हुआ है। अगर आप चाहें तो पूजा घर को छोटा कर दें, या अगर आपको पूजा घर नहीं चाहिए इसे हटा दें, स्टेयर को आप अंदर ले सकते हैं। यहाँ पे जो मैं डिस्कस करने वाला हूँ पैंतीस फीट बाई तैंतालीस फीट में हाउस प्लान के बारे में डिस्कस कर रहा हूँ। आइए फ्रंट से शुरू करते हैं। यहाँ पे देखिए आपको कार पार्किंग मिल जाती है। तिरपन फीट बाई इकसठ फीट इसका प्लाट एरिया है और पैंतीस फीट बाई तैंतालीस फीट में ये बना हुआ है, यानी इसका प्लिंथ एरिया है। यहाँ पे ग्यारह फीट वाइड आपको गेट मिलता है, ये मेन गेट है, ये पार्किंग के लिए यूज़ करेंगे इसे। और पार्किंग के लिए आपको ग्यारह फीट नौ इंच बाई पंद्रह फीट एरिया मिल जाता है। किसी भी साइज़ की आप कार को पार्क कर सकते हैं यहाँ पे। और पाँच फीट का दूसरा सेकेंडरी गेट मिलता है जो सीधा जो है घर के सामने लगा हुआ है। अब आगे हम आते हैं स्टेप से, तो यहाँ हमें एंट्रेंस मिलता है, ग्यारह फीट बाई पाँच फीट का एंट्रेंस मिल जाता है। और मेन डोर यहाँ पे जो लगाया गया वो पाँच फीट की चौड़ाई में लगाया गया है। थोड़ा सा और आगे हम बढ़ते हैं तो यहाँ हमें लिविंग रूम मिल जाता है जो इक्कीस फीट नौ इंच बाई पंद्रह फीट पाँच इंच में बनाया गया है। यहाँ पर दस फीट बाई तीन फीट की हमें स्पेस मिल जाता है, इसको भी हम अपने हिसाब से डिकोर कर सकते हैं। फिर आगे बढ़ते हैं तो हमें जो है यहाँ पे लाउंज मिल जाता है, ये डाइनिंग लिखा हुआ है, स्पेलिंग मिस्टेक हो गई, इसको मैं सही करता हूँ। ये हमारा लाउंज है जो बारह फीट पाँच इंच बाई सात फीट में लाउंज मिल जाता है। यहाँ पर चेयर वगैरह लगा करके बैठ सकते हैं आप, या पूजा के लिए स्पेस भी जो है चाहिए उसके लिए भी आप इसे जगह को यूज़ कर सकते हैं। फिर लाउंज के एक साइड में पूजा घर मिलता है, दूसरे साइड में डोर लगे हुए हैं बेडरूम में जाने के लिए। पूजा घर का साइज़ जो है दस फीट छः इंच बाई सात फीट है। यहाँ पे स्टेयर की बात करें तो तेरह फीट बाई सात फीट में स्टेयर बनाई गई है और तीन फीट जो है लैंडिंग की विड्थ है। यहाँ पे स्टेप की विड्थ जो है दस फीट यानी ट्रेड इसका जो है दस इंच, दस, टेन पॉइंट फाइव इंच रखा गया है। यहाँ पे मास्टर बेडरूम मिल जाता है। मास्टर बेडरूम का साइज़ जो है ग्यारह फीट पाँच इंच बाई पंद्रह फीट पाँच इंच है और इसमें टॉयलेट अटैच है। ये सात फीट बाई सात इंच में टॉयलेट प्लस बाथ इसमें अटैच दिया गया है मास्टर बेडरूम में। और आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे हमें जो है डाइनिंग एरिया मिल जाता है। डाइनिंग एरिया का साइज़ ग्यारह फीट बाई तेरह फीट पाँच इंच है और उसके बगल में ही आपको जो है किचन मिल जाता है। किचन का साइज़ यहाँ पे दस फीट पाँच इंच बाई आठ फीट एक इंच रखा गया है।
किचन के बगल में जो है आपको टॉयलेट मिल जाती है, टॉयलेट प्लस बाथ, ये कॉमन टॉयलेट प्लस बाथ है और इसका साइज़ जो है आपको आठ फीट बाई पाँच फीट मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा साइज़ है। और यहाँ पर भी स्पेलिंग गलत है, इसको भी मैं करेक्ट कर देता हूँ। ये टॉयलेट हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर जो है देखिए टॉयलेट का साइज़ आपका आठ फीट बाई पाँच फीट है। फिर उसके बाद डाइनिंग एरिया है, फिर उसके बराबर में जो है बगल में आपको एक और बेडरूम मिल जाता है कॉर्नर में। यहाँ पे जो है ग्यारह फीट पाँच इंच बाई तेरह फीट पाँच इंच का बेडरूम मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा साइज़ है। बेडरूम कॉर्नर में देने से एक और ये भी फ़ायदा है कि यहाँ पे दोनों साइड से आपको जो है विंडो मिल गई है, क्रॉस वेंटिलेशन हो सकता है। दोस्तों ये प्लान था। अब आइए इसके जो है 3D के बारे में हम समझते हैं, इसका 3D design कैसा आएगा। देखिए यहाँ पर जो है 3D के बारे में डिस्कस करूँ, ये पहला व्यू है हमारा, ये फ्रंट साइड से ऐसे आएगा। दोनों साइड में एक तरफ जो है लिविंग एरिया का विंडो है और एक तरफ जो है आपका गेस्ट रूम का विंडो है। कुछ इस तरह से डिज़ाइन है। बीच में जो है ये एंट्रेंस है। एंट्रेंस पर हमने जो है कुछ इस तरह से डिज़ाइन बनाया हुआ है। रेड कलर के रूफ टाइल भी लगा दिया है। अब यहाँ पे ये मेन गेट है जो पार्किंग के लिए यूज़ हुआ है। यहाँ बेसिक सी बाउंड्री और बेसिक सा डिज़ाइन है। आप इसको अपने हिसाब से मॉडिफाई कर सकते हैं अगर आपको इस कॉन्सेप्ट पे काम कराना है। अब यहाँ पे देखिए दूसरे साइड का जो है डिज़ाइन है, यहाँ पे स्टेयर में कुछ इस तरह से डेकोर दिया गया है और चार विंडो कुछ इस तरह से लगाया गया आगे पीछे करके। स्टेयर पर भी ऊपर जो है रूफ टाइल लगाई गई है, देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। और एंट्रेंस से मैच करते हुए उसको बनाया गया है। यहाँ पर देखिए इस तरह से ये बाउंड्री वॉल को भी दिखाया गया है। अब आइए इसका और एलिवेशन देखते हैं दूसरे साइड से। यहाँ पे देखिए ये बीम है ऊपर की तरफ जो निकला हुआ है, इसको हम पर, परबोला बोलते हैं। रेलिंग को भी जो है पैरापेट वाल पे जो रेलिंग लगी हुई है काफ़ी सिंपल रखा गया है, थोड़ा बहुत प्लांटेशन भी यहाँ पे कर दिया गया है। दोस्तों इस तरह से इसका ये 3D design है। अगर इसके कास्ट की बात करें, इसका एरिया जो है पैंतीस बाई तैंतालीस, ये 1505 स्क्वायर फीट बनता है। और इसके रेट की बात करें तो ये आपका घर जो है 18 से 20 लाख रुपए में बन करके तैयार हो जाएगा। दोस्तों इस डिज़ाइन के साथ ये घर जो है 18 से 20 लाख में बन जाएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा आप इसे लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।